हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग SSC GD एग्जाम दो हज़ार चौबीस के आल शिफ्ट में पूछे जा सकने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, आपके एग्जाम्स में जितने भी टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जाने हैं उन सभी टॉपिक्स को कलेक्ट करके ए टू जेड एक एक क्वेश्चन चुन चुन के डाला गया है। साथ में एक्स्ट्रा फैक्ट को भी पूरी तरह से कवर करने का प्रयास किया गया है। तो दोस्तों, आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें। क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि SSC GD एग्जाम दो हज़ार चौबीस में आप लोग अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, नोबेल शांति पुरस्कार दो हज़ार तेईस से किसे सम्मानित किया गया? करंट का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्कुल आपके ट्रेंड में है। क्वेश्चन हमारा, नोबेल शांति पुरस्कार दो हज़ार तेईस से किसे सम्मानित किया गया? करेक्ट आंसर होगा नरगिस मोहम्मदी को। अब चलिए दोस्तों, क्वेश्चन करंट अफेयर से हमारा आया हुआ है, तो इस टॉपिक से जितने क्वेश्चन बनते हैं अधिकांश प्रश्नों को हम लोग यहीं पे कवर करेंगे। यही हमारे प्रिपरेशन की स्ट्रेटजी है दोस्तों कि जिस भी टॉपिक्स को हम लोग उठाएंगे उनके अधिकांश प्रश्नों को एक्स्ट्रा फैक्ट के रूप में वहीं पे पूरी तरह से कवर करेंगे। ध्यान दीजिएगा, सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड रखे गए हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दो हज़ार तेईस किसने जीता? करेक्ट आंसर होगा क्लाउडिया गोल्डिन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी से मिलता जुलता, साहित्य में नोबेल पुरस्कार दो हज़ार तेईस किसने जीता? करेक्ट आंसर होगा जॉन फासे ने। और अगला क्वेश्चन है, चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दो हज़ार तेईस किसने जीता? करेक्ट आंसर होगा कैटलिन करिको और do Weismann में। एक साथ दोस्तों आपके एक क्वेश्चन सिलेक्ट कर दिए गए हैं, यानी कि दोस्तों यहाँ पे सेट कर दिए गए हैं ताकि आप लोगों को याद रखने में थोड़ी सी सहजता महसूस हो। ऐसे क्वेश्चंस के लिए आप लोगों को अलग अलग भटकना ना रहे। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, हाल ही में किसने अपनी नई पुस्तक welcome to paradise launch की है? करेक्ट आंसर होगा ट्विंकल खन्ना ने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में रैपिड फायर राष्ट्रीय चैंपियन कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा अभिनव चौधरी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में इक्यानवीं इंटरपोल महासभा का आयोजन कहाँ किया गया? करेक्ट आंसर होगा वियना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे Times athlete of the year नामित किया गया है? तो लियोनेल मेस्सी है। कौन है? लियोनेल मेस्सी है। और यहाँ से लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे टाइम मैगजीन का पर्सन ऑफ the year चुना गया? तो टेलर स्विफ्ट है। ध्यान रखेंगे, सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट रखे गए हैं। आगे चलेंगे हम लोग, अगला क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, हाल ही में मानवाधिकार दिवस कब मनाया गया? करेक्ट आंसर होगा दस दिसंबर को। करंट रिलेटेड है दोस्तों, ध्यान रखेंगे आप लोग। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने पहली बार विजय हजारे ट्रॉफी का खिताब जीता है? तो हरियाणा है। कौन है? हरियाणा है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कहा राजीव गांधी स्वरोजगार योजना शुरू हुई है? तो हिमाचल प्रदेश है। कौन सा? हिमाचल प्रदेश है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, हाल ही में किसे कॉन्टिनेंटल इंटरनेशनल दो हज़ार तेईस का खिताब जीता? तो दोस्तों वो आस्था रावल है। कौन है? आस्था रावल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ से, हाल ही में खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन किस राज्य में होगा? तो तमिलनाडु में किया जाएगा। कहाँ पे? तमिलनाडु में। ये थे दोस्तों करंट अफेयर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जिनको यहाँ पे हम लोगों ने कवर करे हैं। आगे चलेंगे दोस्तों हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पहले दोस्तों हम लोग थोड़ा सा पी डी एफ के बारे में यहाँ पे बात कर लेते हैं। चार पी डी एफ हमारा लगा हुआ है। सबसे पहले SSC GD के बारे में बात कर लेते हैं, जिसका बीस फरवरी से एग्जाम स्टार्ट हो रहा है और यहाँ पे हम लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं। दोस्तों इसमें जो आपका पाठ्यक्रम है जो हमारी तरह से तरफ से पूरी तरह से कंप्लीट करवाया जा रहा है, कम से कम समय में पच्चीस पी डी एफ के जरिए आपके पूरे पाठ्यक्रम, जिसमें आपका जीके, जीएस, आपका जनरल साइंस भी शामिल है, करंट अफेयर्स व सामान्य हिंदी, इनके पूरे पाठ्यक्रम को टोटल पच्चीस पी डी एफ के जरिए पूरी तरह से कंप्लीट करवाया जा रहा है। पेड फीस केवल फिफ्टी रुपीज़ रखी गई। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने, जहां पे आप लोग मैसेज करके पी डी एफ ले सकते हैं या कमेंट के माध्यम से दोस्तों आप लोग जानकारी कर सकते हैं या डायरेक्टली इस पर फोन करके दोस्तों यानी कॉल करके बात भी कर सकते हैं। अगला पी डी एफ हमारा बिहार S S C ten plus two दो हज़ार तेईस है, जिसमें दोस्तों आपका पाठ्यक्रम सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान व करंट अफेयर्स, इनके पूरे पाठ्यक्रम को दोस्तों टोटल पच्चीस पी डी एफ के जरिए कंप्लीट करवाया जा रहा है। पेड फीस इसकी भी फिफ्टी रुपीज़ रखी गई है और व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने है। अगला पी डी एफ देखेंगे दोस्तों जो कि यूपी पुलिस कांस्टेबल दो हज़ार तेईस का है। लगभग फरवरी में इसका भी एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। इसमें जो आपका पाठ्यक्रम हमारे द्वारा पूरी तरह से कंप्लीट करवाया जा रहा है, उसमें आपका जीके, जीएस, आपका जनरल साइंस शामिल है, करंट अफेयर्स, पुलिस व्यवस्था से संबंधित सामान्य सचेतता के क्वेश्चंस, आपका यूपी स्पेशल आ जाएगा वह करंट अफेयर्स के साथ साथ दोस्तों सामान्य हिंदी, इनके भी पूरे पाठ्यक्रम को टोटल चालीस पी डी एफ के जरिए कंप्लीट करवाया जा रहा है। पेड फीस इसकी हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है। व्हाट्सएप नंबर आप लोगों के सामने है। और लास्ट है दोस्तों U P P S C R O R O के पी टी एग्जाम का, जिसमें दोस्तों टोटल दो पेपर करवाए जाएंगे। एक सौ चालीस क्वेश्चन आपका जीएस रहेगा और साठ क्वेश्चन आपके हिंदी से पूछे जाएंगे। इनके भी पूरे पाठ्यक्रम को टोटल चालीस पी डी एफ के जरिए कंप्लीट करवाया जा रहा है। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने है। बाकी इसमें दोस्तों SSC GD Bihar एसएससी में जो आपका मैथ और रीजनिंग बचता है, जिनके आप लोग वीडियोज देख के अगर प्रैक्टिस कर लेते हैं तो कम से कम समय में आपकी पूरी प्रिपरेशन कंप्लीट हो जाती है। आगे चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यंग इंडिया नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, पुस्तकों से संबंधित क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं जो कि आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों क्वेश्चन रखा गया, उनका आंसर देंगे हम लोग। पुनः इस टॉपिक से जितने क्वेश्चंस बनते हैं एक साथ कवर करेंगे, ध्यान देंगे आप लोग। यंग इंडिया नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? करेक्ट आंसर होगा महात्मा गांधी। कौन? महात्मा गांधी। अब चलिए एक साथ देखते हैं दोस्तों, यानी एक साथ कवर करने का प्रयास करते हैं। ध्यान देंगे आप लोग, एक तरफ महत्वपूर्ण पत्र पत्रिका एवं पुस्तकों के नाम दिए गए हैं, दूसरी तरफ संबंधित लेखक के नाम दिए गए हैं। चलिए एक साथ कवर करते हैं, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले हिंद स्वराज, उसके बाद है माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ व यंग इंडिया। इनको, इन तीनों को एक साथ ध्यान रखेंगे क्योंकि इनके लेखक महात्मा गांधी हैं।
अब जैसे भी ट्रिक लगाएं, रट्टा मारें, या बेटर होगा दोस्तों अगर आप लोग पी डी एफ लेके अंडरलाइन लगा के अगर उनका प्रिंट आउट निकलवाते हैं, प्रिपरेशन करते हैं, एक बार उनका रिवीजन भी कर लेते हैं, तो अच्छे ढंग का अच्छे खासे ढंग से दोस्तों आप लोगों की प्रिपरेशन कम से कम समय में रेडी हो जाती है, यानी तैयार हो जाती है। अगला पॉइंट देखेंगे हम लोग, न्यू इंडिया, इनके लेखक कौन है? एनी बेसेंट है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, न्यू इंडिया, इनके लेखक कौन है? एनी बेसेंट है। नेक्स्ट है केसरी, केसरी के कौन लेखक है? बाल गंगाधर तिलक। आप लोग इनके पत्र यानी पत्रिका का नाम सुने होंगे, केसरी पत्रिका के संपादक कौन थे? बाल गंगाधर तिलक। आगे चलेंगे हम लोग, ऐसा करके जीके में क्वेश्चन बार बार पूछा गया है। अगला है दोस्तों इंडिया विंस फ्रीडम, इनके लेखक कौन है? अबुल कलाम आजाद है। कौन? अबुल कलाम आजाद। नेक्स्ट है दोस्तों डिस्कवरी ऑफ इंडिया, हाईलाइटेड है दोस्तों इनकी ये बुक्स, डिस्कवरी ऑफ इंडिया यानी भारत की खोज लिख के भी आता है। इनके लेखक कौन है? जवाहरलाल नेहरू हैं। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों the Indian struggle, इनके लेखक कौन है? सुभाष चंद्र बोस हैं। नेक्स्ट है अनहैप्पी इंडिया, इनके लेखक कौन है? लाला लाजपत राय हैं। कौन है? लाला लाजपत राय। नेक्स्ट पॉइंट है इंडिया डिवाइडेड, इनके लेखक कौन है? राजेंद्र प्रसाद हैं। आगे चलेंगे हम लोग नेक्स्ट पॉइंट की ओर। अगला पॉइंट है दोस्तों अल हिलाल, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनके लेखक कौन है? अबुल कलाम आजाद हैं। नेक्स्ट है इटर्नल इंडिया, इनके लेखक कौन है? इंदिरा गांधी हैं। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों a nation in making, a nation in making के लेखक कौन है? सुरेंद्रनाथ बनर्जी हैं। नेक्स्ट है मदर इंडिया, इनके लेखक कौन है? कैथरीन मेयो हैं। कौन है? Catherine Mayo. Revision जरूर करेंगे दोस्तों, सारे सिलेक्टेड क्वेश्चंस रखे हैं। प्रिपरेशन आप लोग कहीं से भी करें, मैं बार बार बोलता हूँ ऑनलाइन करें ऑफलाइन करें। आपके जो मोस्ट हॉट टॉपिक्स हैं जहां से क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में ज़्यादा से ज़्यादा पूछे जाते हैं, उन सभी टॉपिक्स पे फोकस रखें, हो सके तो नोट डाउन कर लें और जब प्रिपरेशन करें उनके दौरान देखें दोस्तों कि वो सारे क्वेश्चंस एक्स्ट्रा फैक्ट के रूप में हमारे उन सभी टॉपिक्स से क्लियर हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं। अगर नहीं हो रहे हैं तो फिर हम दिशाहीन चल रहे हैं, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। ऐसा ना करें दोस्तों आप किसी भी चैनल के किसी भी वीडियोज़ को ओपन करें, आप ध्यान न दें अपने पाठ्यक्रम को पूरे एक मिनट देखें, दो मिनट देखें, फिर स्किप कर दें। इससे करने से कुछ भी होने वाला नहीं, ये आप लोग ध्यान रखिए। फाइट कितना है एग्जाम में ये आप लोग जानते हैं। क्वेश्चन भी होंगे उस तो आप लोग जानते हैं क्या होगा, क्वेश्चन गलत करेंगे तो निगेटिव मार्किंग अलग से पड़ेगी आपके ऊपर। तो इन सारी चीज़ों का ध्यान रखें। ठंडी का मौसम है, इसको भी ध्यान रखें, लेकिन प्रिपरेशन को भी इग्नोर नहीं किया जा सकता क्योंकि ठंडी ठंडी में ही एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा। अगला पॉइंट है हमारा कामायनी, कामायनी के लेखक कौन है? जयशंकर प्रसाद है। नेक्स्ट पॉइंट है रन्स एंड रूइंस के लेखक कौन है? सुनील गावस्कर है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, रन्स एंड रूइंस के लेखक कौन है? सुनील गावस्कर है। अगला पॉइंट देखेंगे हम लोग क्या है दोस्तों, टूवर्ड्स स्ट्रगल, टूवर्ड्स स्ट्रगल इनके लेखक कौन है? जयप्रकाश नारायण है। नेक्स्ट पॉइंट है कॉमनवील, कॉमनवील के लेखक कौन है? तो एनी बेसेंट है। और लास्ट पॉइंट है यहाँ से दोस्तों हमारा the man who divided India, इनके लेखक कौन है? रफीक जकारिया है। कौन? रफीक जकारिया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे हम लोग। क्वेश्चन क्या है दोस्तों, मनुष्य की आंख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा, मनुष्य की आंख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? तो रेटिना है। अब ये हमारा क्वेश्चन था दोस्तों जिसको हम लोगों ने आंसर दिया है। अब यहाँ पे दोस्तों यानी कि स्टेटिक जीके के रूप में करंट को भी रिलेट करते हुए मोस्ट वन दोस्तों आपके जीके के प्रश्नों को शामिल किया गया है, जिसमें आपका पॉलिटी भी कवर होगा, इकानमी भी कवर होगा, उसके अलावा दोस्तों ज्योग्राफी व हिस्ट्री भी कवर होंगे और मोस्ट वन दोस्तों आपके विविध के क्वेश्चंस भी इसमें शामिल किए गए हैं। और जो लोग अच्छे खासे ढंग से प्रिपरेशन कर चुके हैं वो प्रैक्टिस सेट के जरिए दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ हमारे कितने क्वेश्चन सही रहे हैं। सारे क्वेश्चन ईजी टू मॉडरेट रखे गए हैं, ध्यान दीजिएगा। चलिए एक साथ कवर करते हैं। पहला पॉइंट है दोस्तों, इंडिया एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत ने ओलंपिक में प्रथम बार कब भाग लिया था? मोस्ट क्वेश्चन एसएससी के ट्रेंड में ऐसे क्वेश्चंस बराबर पूछे जाते हैं। भारत ने ओलंपिक में प्रथम बार कब भाग लिया था? करेक्ट आंसर होगा उन्नीस सौ नब्बे में। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत का कौन सा राज्य बांग्लादेश से तीन तरफ से घिरा है? तो त्रिपुरा है। नेक्स्ट पॉइंट है, फीफा विश्व कप सबसे ज्यादा बार किस देश ने जीता? तो ब्राजील ने जीता है। किसने? ब्राजील ने। नेक्स्ट पॉइंट है, मीराबाई चानू किस खेल से संबंधित है? तो ये भारोत्तोलन खिलाड़ी हैं, ध्यान रखेंगे आप लोग, क्वेश्चन बार बार पूछा गया है। नेक्स्ट, डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? तो ये फुटबॉल से संबंधित है। किससे? फुटबॉल से। अगला पॉइंट है, राष्ट्रीय खेल दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? करेक्ट आंसर होगा उनतीस अगस्त को। अगला पॉइंट है, किताबुल हिंद के लेखक कौन है? तो अलबरूनी है। कौन है? अलबरूनी है। अगला पॉइंट है, नंद वंश का अंतिम शासक कौन था? करेक्ट आंसर होगा घनानंद। कौन? घनानंद। नेक्स्ट, महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए थे? तो पाली भाषा में। किस भाषा में? पाली भाषा में। वहीं अगर हम लोग जैन धर्म की बात करें तो महावीर स्वामी ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए थे, ये आप लोग कमेंट करके बताएंगे। और कमेंट जरूर कीजिए दोस्तों, जुड़ने का प्रयास कीजिए। ऐसा ना कीजिए कहीं भी वीडियोस को आप ओपन किए दो मिनट देखिए स्किप कर दिए, इससे कुछ भी नहीं होगा। जब तक आप लोग जुड़ेंगे नहीं, अपने पूरे पाठ्यक्रम पे फोकस नहीं करेंगे, उनके अच्छे ढंग से क्लियर नहीं करेंगे, तब तक दोस्तों प्रिपरेशन अच्छी नहीं हो पाएगी। जुड़ने से होता क्या है, जब आप लोग कमेंट करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे कमेंट बोला आता है। कमेंट करने के लिए आप क्वेश्चन के आंसर याद करते हैं, याद नहीं होता तो सर्च करते हैं, उसके बाद में उसको कमेंट में डालते हैं। ऐसा करने से ऐसे क्वेश्चन से आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा दिनों तक प्रिपेयर रहते हैं। अगला पॉइंट है हमारा, ग्रहों की गति का नियम किसने प्रतिपादित किया? करेक्ट आंसर होगा केपलर ने। नेक्स्ट पॉइंट है, लंदन किस नदी के तट पर स्थित शहर है? तो टेम्स नदी के तट पर। किस? टेम्स नदी के तट पर। अगला पॉइंट है, जूट उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? तो पहला स्थान है। नेक्स्ट पॉइंट, भारत में समुद्री तटरेखा वाले राज्यों की संख्या कितनी है? तो नौ है। कितनी है? नौ है। अगला पॉइंट देखेंगे हम लोग। अगला पॉइंट क्या है दोस्तों, केंद्र सरकार ने सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष किन्हें नियुक्त किया है? करेक्ट आंसर होगा अरविंद पनगड़िया को। किसे? अरविंद पनगड़िया को। नाम सुना सुना आता होगा दोस्तों। ये सबसे पहले क्या थे? इससे पहले ये दोस्तों नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष थे, ध्यान रखेंगे आप लोग। अगला पॉइंट है, हाल ही में अंडर नाइनटीन एशिया कप किसने जीता? मोस्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश ने जीता है। और लास्ट क्वेश्चन है यहाँ से हमारा, हाल ही में राजस्थान के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसे चुना गया? तो भजन लाल शर्मा को। किसे? भजन लाल शर्मा को। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन कहाँ से दोस्तों? हिस्ट्री से उठाया गया है। क्वेश्चन पे ध्यान देंगे। सोलह महाजनपदों में मत्स्य की राजधानी क्या थी? तो विराट नगर थी। क्या थी? विराट नगर थी। ये क्वेश्चन दोस्तों सोलह महाजनपद तो लोग सुने होंगे, क्वेश्चन अक्सर लोग इग्नोर कर देते हैं, लेकिन एक एक क्वेश्चन की कीमत क्या होती है दोस्तों, कितना उनका अगर गलत होता है तो कितने हम रैंक नीचे आते हैं, ये आप लोग जानते हैं। क्वेश्चन क्या रखा है, सोलह महाजनपदों में मत्स्य की राजधानी क्या थी? तो विराट नगर थी। अब जैसे भी करें इन क्वेश्चंस को आप लोग रट्टा लगाएं, ट्रिक करें, कोई लगा के याद रखें, क्वेश्चन को मिस नहीं कर सकते अच्छे स्कोर के लिए। अब ध्यान देंगे, सोलह महाजनपदों के यहाँ पे नाम दिए गए हैं, यानी पूरे टॉपिक को कलेक्ट कर लिया गया है और उनके राजधानियों के नाम भी डाल दिए गए हैं। तो चलिए एक साथ कवर करते हैं। सबसे पहले क्या दोस्तों, एक तरफ सोलह महाजनपद के नाम दिए गए हैं, दूसरी तरफ राजधानियों के नाम। पहला क्या है दोस्तों, अंग। अंग की राजधानी कहाँ थी? चंपा थी। नेक्स्ट है मगध। मगध की राजधानी गिरवरस या राजगृह थी। नेक्स्ट है काशी। काशी की राजधानी वाराणसी थी। सोलह महाजनपद ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है वत्स। वत्स की राजधानी कहाँ थी? कौशाम्बी। नेक्स्ट है वज्जी। वज्जी की राजधानी कहाँ थी? वैशाली थी। आगे चलेंगे हम लोग नेक्स्ट पॉइंट की ओर। अगला क्या है दोस्तों, कौशल है। कौशल की राजधानी कहाँ थी? तो साकेत तथा श्रावस्ती थी, यानी इसकी दो राजधानी थी, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट अवंती। अवंती की राजधानी उज्जैन या महिष्मती थी। नेक्स्ट है मल्ल। मल्ल की राजधानी कुशीनगर और पावा थी, यानी इसकी भी दो राजधानियां थी। नेक्स्ट पांचाल। पांचाल की राजधानी अहिछत्र तथा काम्पिल्य थी, दोनों ध्यान रखेंगे, इनकी भी दो राजधानी थी। नेक्स्ट चेदी, जो कि सोलह महाजनपदों में था, इसकी राजधानी कहाँ थी दोस्तों? तो सोथिवती थी। कहाँ? सोथिवती थी। अगला पॉइंट है कुरु। कुरु की राजधानी इंद्रप्रस्थ थी। कहाँ पे? इंद्रप्रस्थ। आगे चलेंगे नेक्स्ट पॉइंट की ओर। अगला पॉइंट क्या है दोस्तों, मत्स्य। मत्स्य की राजधानी कहाँ थी? तो विराटनगर थी, जो कि हमारा क्वेश्चन रखा गया था। नेक्स्ट है कंबोज। कंबोज की राजधानी कहाँ थी? हाटक या राजापुर। हाटक या राजापुर। नेक्स्ट है सूरसेन। सूरसेन की राजधानी कहाँ थी? मथुरा थी। नेक्स्ट है अस्मक। अस्मक की राजधानी पोटिल या पोतम थी। क्या थी दोस्तों? पोटिल या पोतन थी। और लास्ट है गंधार। गंधार की राजधानी कहाँ थी? तक्षशिला थी। ध्यान रखेंगे आप लोग। अब ये क्वेश्चन पलट के भी पूछे जाते हैं, सोलह महाजनपदों में दोस्तों विराटनगर किस महाजनपद की राजधानी थी? तो दोनों तरफ से ध्यान रखेंगे, जीके के क्वेश्चंस कैसे भी बना दिए जाते हैं। आगे चलेंगे हम लोग नेक्स्ट पॉइंट की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, ये भी हिस्ट्री से उठाया गया है, मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन बनता है दोस्तों, लेकिन क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसलिए हम लोग मिस नहीं कर सकते किसी भी टॉपिक को, जो कि हमारे एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आने की संभावना है। क्वेश्चन क्या रखा गया है, किस नदी को ऋग्वैदिक काल में सदानीरा के नाम से जाना जाता था? किस नदी को ऋग्वैदिक काल में यानी कि सदानीरा नदी के नाम से जाना जाता था? वो गंडक नदी थी। अब चलिए दोस्तों, ऋग्वैदिक जो नदियां थी उनके आधुनिक नाम से क्वेश्चंस को हम लोग यहाँ पे पूरी तरह से कंप्लीट करेंगे। क्वेश्चन आ गया है, क्वेश्चन देख लिए हैं, उनका आंसर कर दिए हैं। अब इनके सारे टॉपिक के जितने भी दोस्तों क्वेश्चंस बनते हैं एक साथ क्लियर करेंगे, ध्यान दीजिएगा आप लोग। एक तरफ दोस्तों ऋग्वैदिक नदियों के नाम दिए गए हैं, दूसरी तरफ आधुनिक उनके नाम दिए गए हैं। सबसे पहले क्या है, दृषद्वती है, इसका आधुनिक नाम क्या है, घग्गर। नेक्स्ट है सतुद्री, क्या है, सतुद्री, इसका आधुनिक नाम क्या है, सतलज। नेक्स्ट है परुष्णी, परुष्णी का आधुनिक नाम क्या है, रावी। ये सारी नदियों के नाम है। नेक्स्ट कुभा, कुभा का आधुनिक नाम क्या है, काबुल। नेक्स्ट है बितस्ता, बितस्ता का आधुनिक नाम क्या है, झेलम। झेलम नदी, काबुल नदी, रावी नदी, सतलज, घग्गर नदी, आप लोग नाम सुने ही हैं। नेक्स्ट है अस्कनी, अस्कनी का आधुनिक नाम क्या है, चिनाब। क्या है, चिनाब है। आगे चलेंगे हम लोग। अब ये क्वेश्चन भी दोस्तों पलट के पूछा था, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला है बिपाशा, बिपाशा के आधुनिक नाम क्या है दोस्तों, व्यास है। क्या है, व्यास है। नेक्स्ट पॉइंट है गोमती, गोमती का आधुनिक नाम क्या है, गोमल। नेक्स्ट है कुर्मू, कुर्मू का आधुनिक नाम क्या है, कुर्रम। अगला है दोस्तों सदानीरा, जो कि हमारा क्वेश्चन रखा गया था, इसका आधुनिक नाम क्या है, गंडक। और लास्ट है दोस्तों सुवास्तु, सुवास्तु का आधुनिक नाम क्या है, स्वात नदी। क्या, स्वात नदी, ध्यान रखेंगे आप लोग। सुवास्तु का आधुनिक नाम क्या है दोस्तों, स्वात नदी। चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। अगला क्वेश्चन क्या रखा गया है, सांची के स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? ये क्वेश्चन रखा गया है दोस्तों, सांची के स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? करेक्ट आंसर होगा अशोक ने। किसने? अशोक ने। अब यहाँ पे ऐसे क्वेश्चन रखेंगे दोस्तों जो कि आपके सभी वनडे एग्जाम से पूछे जाते हैं स्टैटिक जीके के रूप में और बार बार रिपीट भी होते रहते हैं। तो जो लोग दोस्तों काफ़ी प्रिपरेशन कर चुके हैं वो प्रैक्टिस सेट मान के इनको सॉल्व करने का प्रयास करें और देखें आपकी प्रिपरेशन कहाँ तक है। सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड हैं। चलते हैं पहले पॉइंट की ओर। पहला पॉइंट क्या है दोस्तों, महान्यायवादी की नियुक्ति किस अनुच्छेद के अंतर्गत की जाती है? तो अनुच्छेद छिहत्तर के तहत। किस अनुच्छेद के तहत? छिहत्तर के तहत। अभी हाल ही में दिल्ली पुलिस कांस्टेबल हुआ या प्रीवियस ईयर में एसएससी के जितने भी एग्जाम्स हुए हैं आप लोग उठा के देख सकते हैं। आर्टिकल से क्वेश्चन और इस कॉन्सेप्ट से दोनों तरफ से पूछे गए हैं, बार बार पूछे गए हैं। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, किस अनुच्छेद में संसद के संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान है? तो अनुच्छेद एक सौ आठ है। नेक्स्ट है, संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है? तो अनुच्छेद एक सौ दस है। आर्टिकल के जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं हम लोग एक साथ कवर कर रहे हैं। अगला है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत केंद्र के पास अवशिष्ट शक्तियां हैं? तो अनुच्छेद दो सौ अड़तालीस है। अगला पॉइंट है, वित्त आयोग का गठन संविधान के किस अनुच्छेद में? तो अनुच्छेद दो सौ अस्सी में है। अब देखिएगा आगे चलते हैं, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की प्रेरणा किस संविधान से ली गई? तो ऑस्ट्रेलिया से ली गई। मूल कर्तव्य कहाँ से लिया गया है आप लोग कमेंट करके बताएंगे। नेक्स्ट, किस अनुच्छेद में मंत्रीगण सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो आर्टिकल पचहत्तर है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। अगला पॉइंट, पुलिस व्यवस्था किस सूची का विषय है? तो ये राज्य सूची का विषय है। किस सूची का? राज्य सूची का विषय है। नेक्स्ट, भारत में मनसबदारी प्रथा किसने शुरू किया? तो अकबर के द्वारा शुरू किया गया था। किनके द्वारा? अकबर के द्वारा। नेक्स्ट पॉइंट है, प्लासी की लड़ाई किन दो पक्षों के बीच हुई थी? तो सिराजुद्दौला एवं अंग्रेज के बीच में। सिराजुद्दौला एवं अंग्रेज के बीच में। अगला पॉइंट देखेंगे हम लोग, अगला पॉइंट क्या है दोस्तों, सहायक संधि किसने लागू की थी? करेक्ट आंसर होगा लॉर्ड वेलेजली ने। किसने? लॉर्ड वेलेजली ने। नेक्स्ट पॉइंट है, हुमायूं नामा की रचना किसने की? करेक्ट आंसर होगा गुलबदन बेगम ने। किसने? गुलबदन बेगम ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन थे? शंकराचार्य। कौन? शंकराचार्य। नेक्स्ट, खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा गुरु गोविंद सिंह ने। किसने? गुरु गोविंद सिंह ने। नेक्स्ट है, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो उत्तराखंड राज्य में। किस राज्य में? उत्तराखंड राज्य में। अगला पॉइंट है, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? उत्तर प्रदेश में। बार बार पूछे गए क्वेश्चन है ये है दोस्तों जी आपके वनडे एग्जाम्स में। अगला पॉइंट क्या है, आगरा किस नदी के तट पर स्थित शहर है? तो यमुना नदी के तट पर। नेक्स्ट है, नासिक किस नदी के तट पर स्थित शहर है? तो गोदावरी नदी के तट पर। और इस सीरीज का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर स्थित है? करेक्ट आंसर होगा कृष्णा नदी पर। किस नदी पर? कृष्णा नदी पर। तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न जिनको यहाँ पे हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRIPA CLASSES से जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दी जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.